शुरुआत में हम 1845 का सीन देख पाते हैं, जहाँ पर एक कबीले पर एक औरत ने काला जादू किया हुआ था। लेकिन तभी उस कबीले के सारे लोग एक साथ आ जाते हैं और उस काला जादू करने वाली औरत को जलाकर राख कर देते हैं। उसके बाद वो लोग उस औरत की आत्मा एक डॉल के अंदर कैद करते हैं। हम कुछ घंटों के बाद का सीन देख पाते हैं, जहाँ पर वो औरत एक पेड़ से लटकी हुई थी और उसकी पूरी बॉडी जली हुई थी। उसके बाद सीन कट हो जाता है और हम 2021 में आ जाते हैं। यहाँ पे हम एक फार्मर को देख पाते हैं जिसका नाम जेरी है। जेरी अपने दोस्त के साथ था और वो अपने दोस्त को बताता है कि मेरे गाय के ऊपर कुछ अलग सा सिंबल बना हुआ है। उसके बाद जेरी का दोस्त भी ये बात नोटिस करता है। तभी हम देख पाते हैं कि जेरी पेड़ से अजीब आवाज़ें नोटिस करता है, इसलिए वो उस पेड़ के पास जाने लगता है। तभी जेरी को उस पेड़ के नीचे से कुछ चमकता हुआ दिखता है, इसलिए जेरी उस पेड़ के नीचे हाथ डालता है तो उसे एक डॉल मिलती है। वो डॉल बहुत ज़्यादा पुरानी थी और उस डॉल पर सिर्फ उसका नाम और उसकी बर्थ डेट लिखी हुई थी। ये देखकर जेरी उस डॉल का मजाक उड़ाता है और उस डॉल को तोड़ देता है। उसके बाद जेरी का दोस्त उस डॉल के साथ कुछ फोटो लेता है और उसके बाद वो निकल जाते हैं। हम रात का सीन देख पाते हैं जब जेरी ड्राइविंग कर रहा था, तभी उसके सामने एक औरत आ जाती है और वो उस औरत को उड़ाने ही वाला था, लेकिन वो औरत ट्रांसपेरेंट बन जाती है। लेकिन इसी वजह से जेरी की कार क्रैश हो जाती है। जब जेरी कार से बाहर आ जाता है तब वो जंगल में किसी की परछाई को नोटिस करता है। उसके बाद जेरी उस परछाई का पीछा करने लगता है। वो एक लड़की थी और वो उस पेड़ की तरफ जा रही थी। तभी वहाँ पर जेरी आ जाता है और उसके कंधे पर हाथ रखता है। उसी वक्त वो लड़की वहाँ पर ही बेहोश हो जाती है। जेरी उस लड़की को पहचानता था, इसलिए जेरी उस लड़की को उठाता है और अपने घर लेकर जाता है। उसके बाद जेरी की बहन उस लड़की के साथ रहती है। हमें पता चल जाता है कि वो लड़की देख भी नहीं सकती और सुन भी नहीं सकती। उसके बाद जेरी की बहन जेरी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि जेरी ड्रिंक करने के बाद गाड़ी चला रहा था, इसलिए जेरी की बहन जेरी को घर में भी नहीं आने देती और उसको एक होटल में जाने के लिए बोलती है। तो अगले दिन हम देख पाते हैं कि वो लड़की चर्च में जाकर प्रेयर कर रही थी कि तभी उस लड़की के कान में कुछ आवाज़ जाती है, जिसके बाद वो लड़की बिना कुछ भी रिएक्ट किए सिर्फ सीधे चलने लगी थी। और उसके बाद हम देख पाते हैं कि सारी यंग लड़कियां उसको फॉलो करने लगती है। वो लड़की एक पेड़ के पास आ जाती है और सारी लड़कियां उसके पीछे थी। ये देखकर सभी लोग उस पेड़ की तरफ जाने लगते हैं। तभी उस पेड़ से एक आत्मा निकलती है और वो उस लड़की के अंदर चली जाती है और तभी उस लड़की के आवाज़ सुनने की शक्ति वापस आ जाती है। उस रात हम देख पाते हैं कि पूरा आसमान लाल हो चुका था और उसमें से एक भयानक सा ऑरा निकल रहा था। तभी वो डॉल जुड़ जाती है और हम एक चुड़ैल को देख पाते हैं जो चुड़ैल अजीब तरह से रेंगते हुए आपके पास आ रही है।
अगली सुबह हम देख पाते हैं कि फिर से सभी लोग उस पेड़ के पास जाते हैं। तभी वो लड़की उस पेड़ को छूती है, जिसकी वजह से वो आत्मा वापस आ जाती है। वो आत्मा उस लड़की के अंदर वापस घुस जाती है। तभी वो लड़की एक लड़के के पास चले जाती है, जो व्हील चेयर पर बैठा हुआ था। वो लड़की उस लड़के के तरफ देखती है और उसे आशीर्वाद देती है। तभी वो लड़का व्हील चेयर से खड़ा हो जाता है और पहले की तरह चलने लगता है। ये देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं और उस लड़की को अपना भगवान मानने लगते हैं। हम देख पाते हैं कि जेरी ये सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा था और किसी को भी इस बात पर ज़रा सा भी विश्वास नहीं था। तभी हम चर्च का सीन देख पाते हैं, जहां पर चर्च में रखी हुई एक मूर्ति के आंखों से खून निकल रहा था। वो वीडियो जेरी सोशल मीडिया पर अपलोड कर देता है, जिसकी वजह से वो वीडियो वायरल हो जाता है। उसके बाद बहुत बड़े-बड़े रिपोर्टर उस गांव में आ जाते हैं। उसके बाद वो रिपोर्टर उस पेड़ को पूरी तरह से कवर करते हैं। तभी उनमें से एक रिपोर्टर आगे जाता है और उस पेड़ के नीचे हाथ डालता है, जिसके बाद उस रिपोर्टर को वो डॉल मिलती है। जब वो रिपोर्टर उस डॉल को हाथ लगाता है तभी हम देख पाते हैं कि उस पेड़ के पीछे से एक डरावनी आत्मा निकल आती है। वो आत्मा उस रिपोर्टर को मारने ही वाली थी, लेकिन तभी बहुत सारे लोग वहां पर आ जाते हैं। उसके बाद हम चर्च का सीन देख पाते हैं, जहां पर चर्च का प्रेस बहुत बुरी तरह से खांसने लगता है और वो प्रेस खांसते खांसते नीचे गिर जाता है। ये देखकर वो लड़की उसके पास जाती है। उसके बाद वो लड़की उसके सीने पर हाथ लगाती है, जिसके बाद उसका खांसना बंद हो जाता है और अचानक से उसकी बीमारी भी ठीक हो जाती है। तभी वो प्रीस्ट देखता है कि उस लड़की के पीछे एक काली आत्मा थी। उसके बाद वो प्रीस्ट अपना एक्सरे निकालने के लिए जाता है। तब उसे पता चल जाता है कि उसकी बीमारी सच में ठीक हो चुकी है और वो अब अच्छी तरह से सांस ले सकता है। इसी वजह से पूरी दुनिया में उस पेड़ का नाम होने लगता है और दूर-दूर से सारे लोग उस पेड़ को देखने के लिए आने लगते हैं और इसी वजह से वो लड़की भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है। देख पाते हैं कि उस लड़की की पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ चुकी थी कि सब लोग उसको एक भगवान का दर्जा देने लगे थे। उस लड़की के ऊपर बहुत सारे मीम्स बने हुए थे और उस लड़की को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा था। तभी हम चर्च का सीन देख पाते हैं, जहाँ पर वो प्रेस सिगरेट पी रहा था। तभी वो धुआं एक अलग दिशा में जाने लगता है। उसके बाद जब वो प्रेस्ट उस दिशा में जाता है तो उसे एक बहुत बड़ा होल मिलता है और उस होल में एक किताब थी। वो किताब एक प्राचीन समय से चले आने वाले शैतान को बंदी बनाने वाली थी। उस किताब में लिखा था कि उस शैतान की ताकत बहुत ज़्यादा है, यहाँ तक कि वो कुछ भी कर सकता है। लेकिन इस किताब में कुछ ऐसे जादुई मंत्र हैं जिसकी मदद से उस शैतान को भी बंदी बनाया जा सकता है।
उसके बाद हम देख पाते हैं कि उस शैतान की आत्मा उस चर्च में आ जाती है। और उसके बाद वो उस प्रेस को जिसने वो किताब पढ़ी हुई थी उसे मार डालती है। थोड़ी देर बाद जेरी उस चर्च में जाता है तो वो देखता है कि वो प्रेस्ट अपने आप को फांसी लगाकर मर गया था। उसके बाद वहाँ पर पुलिस आ जाती है और उस प्रेस्ट की बॉडी को अपने साथ लेकर जाती है। जेरी ये प्रेस्ट वाली बात किसी को भी नहीं बताता क्योंकि उसको डर था कि गाँव वाले लोग डर जाएँगे। उसके बाद जेरी की बहन उसके पास आ जाती है और वो बोलती है कि मुझे नहीं लगता है कि प्रिस्ट ने सुसाइड किया होगा और उसके पीछे ज़रूर कुछ वजह होगी। उस वजह को ढूँढने के लिए वो दोनों चर्च के बेसमेंट में जाते हैं, जहाँ पर उन्हें वो जादुई किताब मिल जाती है। जब जेरी की बहन उस किताब को पढ़ती है तो उसे समझ में आ जाता है कि बहुत साल पहले एक चुड़ैल थी जो सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ा खतरा थी, जिसकी वजह से सभी लोगों ने मिलकर उस चुड़ैल को मार दिया और उसके बाद उस चुड़ैल की आत्मा उस डॉल के अंदर चली गई। लेकिन जब भी उस चुड़ैल का या फिर इस किताब का राज किसी को भी पता चल जाएगा तो वो चुड़ैल आकर खुद उस इंसान को मार देगी। हम देख पाते हैं कि जेरी की बहन को ये सब कुछ पता चल चुका है, इसलिए वो गोस्ट जेरी के पीछे पड़ जाती है। लेकिन तभी वो दोनों उस चर्च से बाहर आ जाते हैं और चर्च के बाहर बहुत सारे लोग थे, इसलिए वो गोस्ट भी उन लोगों का कुछ भी नहीं बिगाड़ लेकिन इसकी वजह से उस गोस्ट को गुस्सा आ जाता है और वो अपने आप को पूरी तरह से आज़ाद कर लेता है और पूरी तरह से आज़ाद हो जाने के बाद उसके पास उसकी सारी काली ताकतें आ जाती है। तभी वहाँ पर एक चर्च का प्रीस्ट आ जाता है और वो एग्जॉशन की मदद से उस गोस्ट को काबू करने की कोशिश करता है, लेकिन उस गोस्ट की ताकत बहुत ज़्यादा थी और वो उस बाइबल पर लिखे हुए सारे शब्दों को मिटा देती है। तभी हम देख पाते हैं कि उस लड़की को मिलने के लिए बहुत सारे लोग आए हुए थे। और तभी उस लड़की के आँखें कुछ अजीब तरह से चमकने लगती है, जैसे कि वो सभी लोगों की आत्मा खा जाएगी। तभी उस लड़की के पीछे का पेड़ जलने लगता है। उस पेड़ के जलने की वजह से वो गोस्ट वहाँ पर आ जाता है और उस आग को और ज़्यादा बढ़ाता है। उसके बाद वो गोस्ट एक आदमी को जला देता है और उसके बाद वो गोस्ट जेरी और उसके बहन का रास्ता ब्लॉक करता है। उसके बाद वो गोस्ट जेरी के हाथ को जला देता है और उसके पैर को जलाने के लिए जाता है। लेकिन तभी वो लड़की जेरी को बचाने के लिए उस गोस्ट के बीच में आ जाती है, जिसकी वजह से वो गोस्ट खुद जलने लगता है, क्योंकि वो गोस्ट उस लड़की के साथ लिंक था। ये देखकर सभी लोग रिलीफ फील करते हैं और उसके बाद वो सभी लोग उस लड़की को श्रद्धांजलि देते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है।
मूवी आपको कैसे लगी वो आप मुझे comment section में बताना।